हेलो दोस्तों एक बाब फिर से आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल गुपाल स्टेडी स्टूडियो में दोस्तों लास्ट टू पार्ट्स में जो की लॉजिक गेट पर मैंने दिये थे उसमें हमने कवर गे थे एंड गेट, और गेट, नंड गेट और नॉट गेट तो दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ जौर गेट इसको एक्सक्लूजिवली और गेट भी बोला जाता है जो जौर गेट का नाम है यहां पर अगर इसका बूलियन एक्सप्रेशन देखेंगे दोस्तों कि कैसे इसका आउटपुट जनरेट होता है इनपुट से तो अगर मेरे दो इनपुट है ए और बी तो यहां पर जो आउटपुट होगा वो या तो हम बोल सकते हैं यहां पर दूसरा एक्सप्रेशन देखेंगे तो यहां पर दोस्तों अगर आप टूट टेबल को देखेंगे तो आपको देखेगा कि अगर मेरे दोनों इनपुट ए और बी जीरो है तो आउटपुट भी जीरो रहेगी या फिर दोनों वन है तो तब भी आउटपुट जीरो ही रहने वाली है इसका मतलब अगर दोनो input हमारे same रहते हैं तो output zero रहेगी अगर आपको output one करना है या उसको output को on करना है तो आपको दोनों मैंसे किसी भी एक input को यहाँ पर zero करना पड़ेगा तो output हमारा one हो जाएगा यहाँ पर अगर ladder logic की मदद से समझते हैं तो ladder में जैसे कि यहाँ पर दो line होती है power की तो left से right को चलता है यहाँ पर ladder और यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने जो use किया है a और b यहाँ पर आप मान सकते हैं इनको तो a और b को मैंने no nc अगर मैंने तो दोस्तों हमने किस तरह के से use किया हुआ है a का nc प्लस b का no तो हमने क्या करा है इनको यहाँ पर series में जोड़ा हुआ है या फिर इसके पैलर में हमने जोड़ा हुआ है a का no और b का nc तो इस तरीके से जोड़ा हुआ है पैलर में दोनों को तब ही हमारा इस condition यह truth table को fulfill कर पाता है और उनको no nc बनाके पैलर में भी जोड़ेंगे तो इस तरीके से हमारा output जो generate होगा वो exor gate को follow करेगा यहाँ पर अगर gates के system से समझाओ मैं आपको boolean expression जैसे दो expression थे a.b bar plus a bar dot b तो यहाँ पर आप समझ सकते हैं कि जैसे मेरे a और b दो input है a देखिए यहाँ से कहा जा रहा है यहाँ पर जा रहा है a यह है और जो b bar है यहाँ पर क्योंकि यह not gate से लिख लेगा तो यह बन जाएगा b bar क्योंकि यहाँ पर end gate लगा हुआ है तो जो output लिख लेगा वो लिख लेगा a.b bar वैसे यहां आप देख सकते हैं यहां पर जा रहा है तो यह a bar बन जाएगा है क्योकिये नॉट gate से लिखला ला यह a bar ben जाएगा और बी डिरेकली जारा ला तो नौट gate से लिख लेगा यह बन जाएगा a bar .b f i a bar इस तरीक से expression होगा जब output हमारा लिख लेगा तो यहां पर output आप देख रहे होंगे और gate लगा हुआ है तो और gate क्या करता है प्लस कर देता है तो यहां पर हो जाएगा boolean expression a bar dot b plus b bar dot a या a dot b bar कुछ भी वह सकते हैं तो इस तरीके से अगर हमारा यह boolean expression रहेगा इस तरीके से logic gate को यूज़ करेंगे तो जो output आएगा वो जौर gate का आएगा यहां पर यह truth table follow करेगी यहां पर example से मैं आपको समझा देता हूं जैसे कि suppose किस तरीके से यह follow करेगी तो यहां पर आप देख सकते हैं जैसे मैंने आपको बताया कि अगर दोनों expression हमारे यह दोनों input अगर सेम रहेंगे suppose a मेरा one है मलब a high है और b b high है तो क्या होगा जब not gate से पर यहां पर लिख लेगा तो यहां से जाना नीचे तो PS तो यहां से होते होगा तो 10 बद जाएगा क्योंकि यहां पर मुइयु आप नोट के बादी दो जाएगा तो यहां पर और गेट से लिखलेगा तो जीरो और जीरो हमारा जीरो रहेगा जादा समझने के लिए आप और एंड गेट को देख सकते हैं मेरी लास्ट वीडियो में कैसे उसमें से आउटपुट निकलती है तो इस तरीके से सेम अगर दूसरे एक्जांपल से बता लिख लेगा तो यह 0 हो जाएगा और ऑब यहां से लिख लेगा तो यह 0 हो जाएगा क्योंकि यहां पर डिरेकली जा रहा है तो जाते हैं तो अब बहुत मतलब 1 ही रहेगा और यहाँ पर 0 रहेगा और और gate से लिकलने के बाद 0 और 1 यहाँ पर क्या बन जाएगा 1 तो आप देख सकते हैं जब मेरे दोनों input मलब एक input 1 और एक input 0 था तब यहाँ पर हमारा जो expression लिकल के आया output में वो 1 लिकल के आया तो यहाँ पर देख सकते हैं इस तरीके से इसको follow यह करेगा दूसरा हमने expression दिखाया था a plus b dot a bar plus b bar इसको ऐसे भी समझ सकते हैं a plus b पहले यहाँ पर और gate बनाएंगे फिर a bar plus b bar भी और gate बनाएंगे और दोनों को मिला के हमें end gate से गुजानना है तो इसका हमने नीचे डाइग्रम बनाया हुआ है तो a यहाँ पर जा रहा है b यहाँ पर जा रहा है तो a और b डिरेक्टली जब जा रहा है तो यह बन जाएगा हमारा a plus b और gate से जब लिख लेगा और यहाँ पर जब not gate से बनाया है जाएगा है और यहाँ बन जा रहाएगा यह जब दोनों इंपूट्स है तो यह जिरो रहेगा अब मैं example बताता हूँ आपको दूसरा condition जहां पे दोनो one one रहेंगे तो one one में भी zero ही होना चाहिए देखिए one one जब और gate से लिख लेगा यहां पे तो यह one हो जाएगा और one one जब not से लिख लेगा zero और zero हो जाएगा और one और zero जब end gate से लिख लेगा तो यह zero ही हो जाएगा तो इस तरीके से जब दोनों input zero थे या दोनों input one थे तो दोनों में यह जो final expression आएगा zero आएगा जो इस condition और इस condition को follow करेगा अब last का मैं एक input को zero और एक input one करके देखता हूँ जैसे ए को मैंने one कर दिया और बी को zero तो जब और गेट से लिख लेंगा आपको पता है one और zero जब लिख लता है तो बन हो जाता है और वैसी ने जब not gate से कोई एक expression जिसे यहाँ पे not gate से लिख लेगा तो जीरो हो जाएगा और बी जब बी आपको पता है जीरो है तो जब से लेकलेगा तो यह happen हो जाएगा ऑगी जब और गयर से लेगा है तो वड्र गयर्डत्तू ऑर इन्पुट हमारे हैं केरे हमारी होो रही है तो थे फॉलौ भी हो सकती है तो आपने देखा दोस्तों हमने जौर गेट को डवलप दो तरीके के गेट से किया कॉंबिनेशन आप जो हमने एंड गेट और और गेट के कॉंबिनेशन से साथ ही हमने वहापे नौट गेट का भी यूज किया और फाइनल एक्सप्रेशन मिलाके जो आया वह जौर गेट का आया तो आशे करता हूं यह वीडियो आपको पसंद आया होगा आगे भी मेरे साथ बने रही है कुछ नए टेकनिकल वीडियो के साथ तब तक के लिए दीजय जय जय नमस्कार जय हिन जय भारत